अक्सर खाना बनाते टाइम गुथा हुआ आटा बच जाता है और वेस्ट ना करने के चक्कर में हम आटे को फ्रिज में रख देते हैं और अगले दिन यूज कर लेते हैं और आपकी ये आदत सेहत के लिए कितनी खतरनाक है इस बात का आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते में फर्मेंटेशन प्रोसेस जल्दी शुरू हो जाती है इसलिए इस बासे आटे में बेक्टीरिया और हामफुल केमिकल्स जल्दी पैदा हो जाते हैं जो हेल्थ के लिए काफी नुकसान दायक है थकान और आलसपन दरसल फ्रिज में टेम्टेशर कम होने से खाना भले ही सरता नहीं है पर उसमें मौझूद नुट्रियंट्स पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं ऐसे में बासी खाना खाने से आपको आलस और थकान की प्रॉब्लम होना लाजमी है इम्यून सिस्टम होता है खराब पेट में कब्स और इम्यून सिस्टम खराब होने के पीछे भी बासी खाने का बड़ा हाथ है जिन लोगों को पेट में दर्द और गैस की समस्या रहती है उन्हें भी बासी खाना खाना बिलकुल बंद कर देना चाहिए